तो इनको कितने वर्ष की उम्र में हुआ है? 35 वर्ष की उम्र में गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई। और गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई है तो कौन सा ज्ञान? निर्वाण ज्ञान। और निर्वाण ज्ञान की प्राप्ति इनको कौन से पेड़ के नीचे हुआ है? पीपल पेड़। और पीपल पेड़ के नीचे क्या? निरंजना नदी के किनारे। और कौन सा वन? उरुबेला वन। कौन सा वन? उरुबेला वन। क्लियर ये? क्लियर ये? हाँ, पीपल को ही हम लोग वट वृक्ष बोलते हैं, बरगद को भी हम क्या बोलते हैं? वट वृक्ष। वट वृक्ष क्या होता है? बरगद और क्या? पीपल। ये जो वट वृक्ष है ये पीपल है, और इसको हम क्या बोलेंगे गया में? बोधि वृक्ष। क्या बोलोगे आप? बोधि। ठीक है, तो बरगद और पीपल ये दोनों क्या है? वट है। ये क्या है? वट वृक्ष है। ठीक है, मिली बरगद होता है, लेकिन पीपल को भी वट वृक्ष माना जाता है। ठीक है, क्लियर है ये? याद रखना, पीपल पेड़ पूछता है एग्जाम में, क्या देगा? पीपल पेड़। ठीक है, तो पीपल पेड़ के नीचे निरंजना नदी के किनारे इनको क्या क्या होता है? ज्ञान की प्राप्ति होती है। और कौन सा? निर्वाण ज्ञान। तो ये यहां से क्या बन जाएंगे? बुद्ध बन जाएंगे। क्या बनेंगे? बुद्ध। तो गौतम बुद्ध बुद्ध कब बनेंगे? 29 वर्ष की अवस्था के 6 वर्ष के पश्चात, अर्थात 35 वर्ष की अवस्था में ये क्या बनेंगे? बुद्ध बनेंगे। अब होगा ये, चूंकि चूंकि अब तो छह छह वर्ष हुआ है, लेकिन उनचास दिन ये और तपस्या किए थे, तो अब यहां से ये उनचास दिन और आगे बढ़ेंगे। जब ये उनचास दिन और कंटिन्यू तपस्या करेंगे, निर्वाण ज्ञान की प्राप्ति के बाद ये उनचास दिन और लगातार क्या करेंगे? तपस्या करेंगे। जब ये उनचास दिन और तपस्या करेंगे तब जाकर तब जाकर इनको हम क्या बोलेंगे? तथागत। क्या बोलेंगे हम? तथागत। तो इनको इनको तथागत हम क्या बोलेंगे? जब छह वर्ष के पश्चात ये उनचास दिन और क्या करेंगे? तपस्या करेंगे, तो उसके बाद इसको हम क्या बोलेंगे? तथागत। तथागत मतलब the enlighten one, the enlighten one. तो इनको तथागत हम कब बोलेंगे? जब ये छह वर्ष के बाद उनचास दिन और तपस्या करेंगे। और ये उनचास दिन क्यों तपस्या किए हैं? आपको ये मालूम है कि उनचास दिन के बाद ही तो इनको मध्यम मार्ग के बारे में जानकारी हुआ। तो वहां से उनचास दिन, तो वहां उस उनचास दिन से जब ये छह साल उनचास दिन क्या करेंगे? तपस्या करेंगे। कब से? देखो उनतीस वर्ष की आयु में ये क्या किए? तपस्या करना चालू किए। तो उनचास दिन तो ये ऐसी ही तपस्या की, कौन सा? काया क्लेश। कौन सा? काया क्लेश। तो मध्यम मार्ग इनका बोध कब हुआ? उनचास दिन के बाद। कब हुआ? उनचास दिन के बाद। अब बारह वर्ष इनको करना था, तो ये कितना करेंगे अब? छह वर्ष। तो ये छह वर्ष कैसे होगा? इस उनचास से अगला उनचास, कौन सा उनचास? छह वर्ष वाला।
इसलिए मैं बोल रहा हूं कि छह वर्ष, उस उनतीस वर्ष से छह वर्ष ये क्या करेंगे और तपस्या करेंगे, और छह वर्ष के बाद उनचास दिन भी और क्या करेंगे, ये तपस्या करेंगे, जिसके बाद ये क्या कहलाएंगे? तथागत। क्या कहलाएंगे ये? तथागत। ठीक है, अब यहां से सिद्धार्थ जो है ये महात्मा बुद्ध नहीं कहलाएंगे, ये क्या कहलाएंगे? सॉरी, ये सिद्धार्थ नहीं कहलाएंगे, ये क्या कहलाएंगे? महात्मा बुद्ध। और महात्मा बुद्ध के अलावा क्या? तथागत। क्या बोलोगे आप? तथागत। और इस फेस को हम बोलते हैं संबोधि। क्या बोलते हैं हम? संबोधि। इस फेस को हम क्या बोलेंगे? संबोधि। तो चलिए बताइए, महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहां पर हुआ? उरुवेला वन। उरुवेला वन में कहां पर हुआ? पीपल पेड़ के नीचे निरंजना नदी के किनारे। कितने वर्षों का इन्होंने तपस्या किया? छह वर्षों का। छह वर्षों का तपस्या किए हैं तो कौन सा मार्ग? मध्यम मार्ग। इनको खीर, इनको खीर कौन खिलाई? सुजाता। इनको पथभ्रष्ट कौन बोले? पांच कौंडिल्य ब्राह्मण। कौन बोले? पांच कौंडिल्य ब्राह्मण। और इनको हम तथागत का बोले? निर्वाण ज्ञाति के उनचास दिन पश्चात। निर्वाण ज्ञान के उनचास दिन पश्चात इनको हमने क्या बोला? तथागत। क्या बोला हमने? तथागत। क्लियर है ये? इधर क्लियर है? याद रहेगा? चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं, अब आगे बढ़ेंगे भाई, ध्यान देंगे। तो हो क्या रहा है? गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हो गई, और ज्ञान की प्राप्ति इनको कौन से पेड़ के नीचे हुई है? कौन सी? पीपल पेड़ के नीचे। तो मान लो ये आपका पेड़ है जो कौन सा है? पीपल है, ठीक है। और ये आपके एक आदमी है, ये कौन है? गौतम बुद्ध। ये गौतम बुद्ध है, ठीक है। अब ये ध्यान देना है, अब ये ध्यान देंगे आप लोग। होगा ये, जब गौतम बुद्ध यहां पर ज्ञान की प्राप्ति कर लेंगे तो इनके ज्ञान की प्राप्ति करने के बाद, इनके ज्ञान की प्राप्ति करने के बाद यहां पर दो लोग आएंगे। एक का नाम होगा तपस्सु। क्या नाम होगा? तपस्सु। ये कौन है? तपस्सु है, ठीक है। ये कौन है? तपस्सु। और एक आदमी होगा जिसका नाम होगा क्या? मल्लिक। क्या नाम होगा? मल्लिक। तो ये मल्लिक है और ये क्या है? तपस्सु है। ये मल्लिक और ये तपस्सु आएंगे और मुलाकात करेंगे से गौतम बुद्ध से। तो गौतम बुद्ध के ज्ञान की प्राप्ति करने के बाद वो दो लोग कौन है जो गौतम बुद्ध से मुलाकात किए थे? मल्लिक और तपस्सु। और ये मल्लिक और ये तपस्सु ये दोनों क्या थे? बंजारे थे। ये क्या थे? बंजारे। तो दो बंजारे इनसे मिलने आएंगे और ये दोनों बंजारे, ये दोनों बंजारे इनके क्या बन जाएंगे? शिष्य बनेंगे। तो गौतम बुद्ध के पहले शिष्य कौन है? तपस्सु और मल्लिक। देखो अभी धर्म का स्थापना नहीं किए हैं, अभी ये ज्ञान की प्राप्ति करने के बाद इन्होंने दो शिष्य बनाया। किनका किनको? तपस्सु और मल्लिक। क्या क्या है? तपस्सु और मल्लिक। और ये तपस्सु और ये मल्लिक दोनों क्या थे? बंजारे थे। दोनों क्या थे? ये बंजारे। अब होगा ये, अब ये होगा कि चूंकि ये तो बंजारे थे, ये इनको शिष्य बनेंगे, इनको प्रणाम करेंगे और यहाँ से ये आगे बढ़ जाएंगे। लेकिन अब गौतम बुद्ध, गौतम बुद्ध ये सोचेंगे जो, जो ज्ञान मैंने प्राप्त किया है, अगर उस ज्ञान का विस्तार मुझे करना है, उस ज्ञान का अगर मुझे क्या करना है और अगर बढ़ाना है, तो मुझे ज्ञान का क्या करना होगा? प्रचार और प्रसार करना होगा। मुझे ज्ञान सबको देना होगा। अगर आप ज्ञानी हो और अपने ज्ञान को नहीं बांट रहे हो तो आप सबसे बड़े अज्ञानी हो। ज्ञान को जो जितना ज्यादा बांटता है वो उतना ही ज्यादा क्या बनता है? ज्ञानी बनता है। तो ज्ञान तो मिल गया, कौन सा? निर्वाण ज्ञान। अब इनका काम क्या है? ज्ञान को बांटना। तो अब यहां से ये उठेंगे कौन? गौतम बुद्ध। अब यहां से उठेंगे, अब क्या ज्ञान मिला वो बताऊंगा बाद में, पहले कहानी खत्म करेंगे अपन, ठीक है। अब यहां से गौतम बुद्ध उठेंगे और गौतम बुद्ध यहां से सीधा, यहां से सीधा निकल जाएंगे एक जगह जिसका नाम है ऋषिपट्टनम। क्या नाम है? ऋषिपट्टनम। तो यहां से सीधा कहां जाएंगे? ऋषिपट्टनम। और ध्यान देना, ऋषिपट्टनम मतलब आज वर्तमान का सारनाथ। क्या है? सारनाथ। तो सारनाथ का जो पुराना नाम वो क्या है? ऋषिपट्टनम। तो ज्ञान प्राप्ति के बाद महात्मा बुद्ध सबसे पहले कहां जाएंगे? ऋषिपट्टनम जाएंगे। और इसी ऋषिपट्टनम को हम क्या बोलते हैं? सारनाथ बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सारनाथ। तो सारनाथ जो था वो ऋषियों का स्थल था, ऋषि मुनियों का निवास स्थल था, इसलिए इसको हमने क्या बोला? ऋषिपट्टनम। जितने भी जो महान महान ऋषि रहते थे वो इसी ऋषिपट्टनम में तपस्या करते थे। तो हंड्रेड परसेंट है, अगर पांच कौंडिल्य ब्राह्मण यहां से निकल गए, निकल गए गुस्सा के, किससे? सिद्धार्थ से, तो वो कहां गए होंगे? ऋषिपट्टनम गए होंगे। कहां गए होंगे? ऋषिपट्टनम। चलिए अब ऋषिपट्टनम अपन जा रहे हैं। कौन जा रहे हैं? कौन जा रहे हैं? हाँ, तो मान लो ये ऋषिपट्टनम है और ऋषिपट्टनम में यहां पर एक कुटिया है। कुटिया मतलब यहां पर एक घर है, यहां पर एक घर है। इस घर के बाजू में एक क्या है? क्या है? चौराहा है, उसका चबूतरा है। उस चबूतरा में ये पांच कौंडिल्य ब्राह्मण बैठे हुए थे। ये कौन कौन है? कौन कौन है ये? कौंडिल्य, असाजी, वप्पा, भादिया और महानामा। चलिए, ये घर में, ये घर के चबूतरे में बैठे हैं। कौन? पांच कौंडिल्य ब्राह्मण। कहां पर? ऋषिपट्टनम में। और यहां पर एक आदमी आ रहे हैं। ये कौन है? गौतम बुद्ध। ये कौन है? गौतम बुद्ध। गौतम बुद्ध आ रहे हैं, कहां जा रहे हैं? इनके पास जा रहे हैं। किनके पास जा रहे हैं? इन्हीं के पास जा रहे हैं। ठीक है, अब ये लोग देखेंगे किसको? गौतम बुद्ध को, है ना। तो पहले बोलेंगे वो देखो आ रहा है सिद्धार्थ, पता नहीं क्या ज्ञान प्राप्त किया है, अपना तपस्या भंग किया था, हमारा भी क्या क्या तपस्या भंग किया, ये तो पथभ्रष्ट आदमी है, इसे कोई बात नहीं करेगा, कोई भी इसे बात नहीं करेगा। वो जो आ रहा है कौन? सिद्धार्थ। ये सब चर्चा कर रहे थे लोग। सिद्धार्थ और करीब आ गए।
ठीक है, जब ये और करीब आए तो यही बात हो रहा था। फिर जब ये और करीब आए, जब ये और करीब आए, जब ये और करीब आए तो ये सभी लोग, ये सभी लोग सिद्धार्थ का क्या किए? पैर छुए और सिद्धार्थ को क्या किए? प्रणाम किए। क्या किए? प्रणाम किए। और ये लोग सिद्धार्थ को क्या बोलेंगे? गौतम बुद्ध, महात्मा बुद्ध। गौतम क्यों? क्योंकि प्रजापति गौतमी ही इन, इनको क्या की थी? लालन पोषण की थी। अब होगा ये कि ये पांच कौंडिल्य ब्राह्मण, ये पहले वो व्यक्ति होंगे जिनको गौतम बुद्ध अपना पहला धर्म उपदेश देगा। इसलिए मैं बोलूंगा कि गौतम बुद्ध के पहले धार्मिक शिष्य कौन थे? पांच कौंडिल्य ब्राह्मण थे। पहला शिष्य कौन था? तपस्सु और मल्लिक। लेकिन पहला धार्मिक शिष्य कौन था? पांच कौंडिल्य ब्राह्मण। इन्हीं पांच कौंडिल्य ब्राह्मण को गौतम बुद्ध ने अपना पहला क्या दिया? धर्म उपदेश। क्या दिया? धर्म उपदेश। तो he gave his first sermons to पांच कौंडिल्य ब्राह्मण। और वो पांच कौंडिल्य ब्राह्मण कौन कौन है ये आपको मालूम है, ठीक है। तो ऋषि, तो आपको ये पता है कि गौतम, क्वेश्चन क्या पूछेगा, गौतम बुद्ध ने अप-, अपना पहला धर्म उपदेश कहाँ दिया? सारनाथ में। गौतम बुद्ध ने अपना पहला धर्म उपदेश कहाँ दिया? सारनाथ में। गौतम बुद्ध ने अपना पहला धर्म उपदेश किसको दिया? पांच कौंडिल्य ब्राह्मण को। किसको दिया है? पांच कौंडिल्य ब्राह्मण को। और गौतम बुद्ध के पहले धार्मिक शिष्य कौन है? पांच कौंडिल्य ब्राह्मण। लेकिन गौतम बुद्ध के पहले शिष्य कौन है? मल्लिक और तपस्सु। मल्लिक और तपस्सु। समझ आ रहा अंतर? यहां पर इन्होंने धर्म उपदेश दिया है। कहां पर? सारनाथ में। अगर इन्होंने धर्म उपदेश दिया है, मतलब इन्होंने एक धर्म की बात की है, इन्होंने एक धर्म की स्थापना की बात की है, और वो जो धर्म होगा उसका नाम क्या होगा? बौद्ध धर्म। क्या होगा? बौद्ध धर्म। तो बौद्ध धर्म की स्थापना कहां पर होगा? सारनाथ में। कहां पर होगा? सारनाथ में। तो इसी सारनाथ में एक धर्म का स्थापना हो जाएगा जिसका नाम क्या है? बौद्ध धर्म। क्या जाएगा? बौद्ध धर्म। और बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन होंगे? गौतम बुद्ध होंगे। कौन होंगे? गौतम बुद्ध। और गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या है? सिद्धार्थ है। क्या है? सिद्धार्थ। क्लियर है इतना? क्लियर है ये? अब ये धर्म का स्थापना हो गया। और धर्म की स्थापना के पीछे ये पांच क्या है? कौंडिल्य ब्राह्मण भी है। ये पांच कौंडिल्य ब्राह्मण भी है। अभी ध्यान देना भाई, धर्म का स्थापना तो हुआ है, लेकिन धर्म को अगर आगे बढ़ाना है तो धर्म को आगे बढ़ाने के लिए सबसे जरूरी चीज है एक संघ का निर्माण करना। क्या निर्माण करना? एक संघ का निर्माण करना। अगर संघ होगा तभी जाकर अनुयायी बनेंगे, और वही अनुयायी आगे चलकर इस धर्म का क्या करेंगे? प्रचार और प्रसार करेंगे। तो अब इनका काम क्या है? एक संघ का स्थापना। किसका स्थापना? संघ का स्थापना। तो अब ये सारनाथ से आगे बढ़ेंगे और सारनाथ के ठीक आगे में इनको एक जगह मिलेगा जिसका नाम है काशी। क्या नाम है? काशी। अब ये सारनाथ से, अब ये सारनाथ से कहां चले जाएंगे? काशी जाएंगे। कहां जाएंगे? काशी जाएंगे।
जब ये काशी जाएंगे तो काशी में इनको एक व्यापारी मिलेगा जिसका नाम है यास। क्या नाम है? यास। तो काशी में इनको एक व्यापारी मिलेगा जिसका नाम क्या है? यास। और ये वही यास है, ये वही यास है जो गौतम बुद्ध का अगला क्या बनेगा? शिष्य बनेगा। और गौतम बुद्ध को ये, गौतम बुद्ध को ये अपना पूरा धन क्या कर देगा? दान दे देगा। और उसके धन के दान देने के कारण, उसके फाइनेंशियली एड के कारण यहां पर एक संघ का निर्माण हो जाएगा। कहां पर? काशी में। कहां पर? काशी में। तो बौद्ध संघ का स्थापना पहली बार कहां पर हुआ? काशी में। और काशी में अगर इस बौद्ध संघ का स्थापना हुआ है तो किसके अनुदान से? यास। तो एक व्यापारी जिसका नाम क्या था? यास, उसी के अनुदान से काशी में स्थापना होगा क्या? बौद्ध संघ का। किसका होगा? बौद्ध संघ का। क्लियर है ये? तो बौद्ध संघ का भी स्थापना हो गया। अब संघ का स्थापना हो गया। अब चूंकि संघ का स्थापना हुआ है तो मतलब अब हमारा काम क्या है? लोगों को जोड़ना। और लोगों को हम कैसे जोड़ेंगे? जब गौतम बुद्ध स्वयं धर्म उपदेश देंगे। तो अब यहां से गौतम बुद्ध आगे बढ़ेंगे। अब ये काशी से आगे बढ़कर, ये काशी से आगे बढ़कर वापस पहुंच जाएंगे कहां पर? गया। ये काशी से वापस कहां जाएंगे? गया पहुंच जाएंगे। कहां पहुंच जाएंगे? गया। ये गया था आपका। तो काशी से वापस कहां पहुंचेंगे? गया। जब ये गया जाएंगे, मतलब उरुवेला वन, जब ये गया जाएंगे तो इसी गया में, इसी गया में इनको तीन भाई मिलेंगे। कितने भाई मिलेंगे? तीन भाई। और वो जो तीन भाई थे उसमें से एक का नाम था मुख्य कश्यप। क्या नाम था? मुख्य कश्यप। तो एक भाई का नाम क्या है? मुख्य कश्यप। एक का नाम है नदी कश्यप। नाम क्या है? नदी कश्यप। एक का नाम क्या है? मुख्य कश्यप। एक का नाम क्या है? नदी कश्यप। और एक का नाम क्या है? गया कश्यप। क्या कश्यप? गया कश्यप। तो भाई इनको गया में कितने भाई मिले? तीन भाई। ये तीन भाई का नाम क्या क्या है? मुख्य कश्यप, नदी कश्यप और गया कश्यप। इसमें जो मुख्य कश्यप है, इसी मुख्य कश्यप को हम महाकश्यप भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? महाकश्यप। और यही जो महाकश्यप है, ये गौतम बुद्ध के सर्वाधिक शिक्षित शिष्य हो जाएंगे। गौतम बुद्ध के सर्वाधिक शिक्षित शिष्य कौन है? Mahakashyap. The most educated scholar of Gautam Buddha was Mahakashyap. कौन थे वो? महाकश्यप। तो आप गया जाओगे, आप नहीं जाओगे। अगर आप गौतम बुद्ध हो तो आप कहां जाओगे? गया गए। आप सभी यहां पर कौन हो? गौतम बुद्ध हो। और आप लोग कहां गए हो? गया गए हो। गए हो। आप लोग अपने आप को गौतम बुद्ध मान लो। आप लोग कहां गए? गया गए। गया में मुलाकात किनसे हुआ? तीन व्यक्ति। ये तीन कौन कौन है? मुख्य कश्यप, नदी कश्यप और गया कश्यप। इसमें जो मुख्य कश्यप ये कौन है?
महाकश्यप। और महाकश्यप कौन है? सर्वाधिक शिक्षित शिष्य, सबसे ज्यादा शिक्षित शिष्य कोई है तो कौन है? महाकश्यप है। कौन है वो? महाकश्यप। ठीक है, अब क्या होगा? तो महाकश्यप जो कि सर्वाधिक क्या थे? शिक्षित शिष्य थे। अब होगा ये कि तीनों गौतम बुद्ध के क्या बन जाएंगे? अनुयायी बन जाएंगे। ये तीनों शिष्य बन जाएंगे इनके, गौतम बुद्ध के। और इनके अनुयायी बनने के कारण, इनके अनुयायी बनने के कारण गया से एक हजार और लोग इनके क्या बन जाएंगे? शिष्य बन जाएंगे। तो यहां पर बौद्ध धर्म के अनुयायियों की संख्या कितनी हो जाएगी? एक हजार। किन के कारण? मुख्य कश्यप, नदी कश्यप और गया कश्यप के कारण। ठीक है, तो एक हजार लोग और इनसे क्या हो जाएंगे? जुड़ जाएंगे। तो कभी भी क्वेश्चन पूछा जाएगा कि गौतम बुद्ध के सब सर्वाधिक शिक्षित शिष्य महाकश्यप इनसे मुलाकात कहाँ किए थे? गया में किए थे। कहाँ पे किए थे? गया में। क्लियर है? तो अब बौद्ध संघ में कितने लोग जुड़ गए हैं? एक हजार। मतलब अब ये धर्म जो है ये अपने स्वरूप में आ रहा है। लोग गौतम बुद्ध को मानने लग गए हैं, गौतम बुद्ध को भगवान तुल्य मान रहे हैं। और गौतम बुद्ध जो है एक धर्म का स्थापना भी कर दी है। नाम क्या है? बौद्ध धर्म। नाम क्या है? बौद्ध धर्म। अब क्या होगा कि गौतम बुद्ध यहां से आगे बढ़ेंगे, और जब गौतम बुद्ध यहां से आगे बढ़ेंगे तो ये गया से गौतम बुद्ध जो है अब वो गया से ऑब्वियसली कहां जाएंगे? राजगिरी। कहां जाएंगे ये? राजगिरी। और जब ये राजगिरी पहुंचेंगे, जब ये राजगिरी पहुंचेंगे तो इसी राजगिरी में, इसी राजगिरी में, इसी राजगिरी में इनकी मुलाकात होगी किनसे? बिंबिसार से। किससे हो जाएगी? बिंबिसार से। तो राजगिरी में इनकी मुलाकात किससे होगी? बिंबिसार से। और बिंबिसार इनको बोलेंगे, बिंबिसार इनको बोलेंगे या इनका स्वागत करेंगे कि बिंबिसार ने पहले इनको चेतावनी दिया था कि तुम बिल्कुल भी सन्यासी की ओर मत जाओ, सन्यासी मत बनो, तुम चक्रवर्ती सम्राट बन रहे हो। लेकिन अब बिंबिसार बिल्कुल उल्टा हो गए। अब बिंबिसार क्या करिए, इनका भव्य स्वागत किए किनका? किनका? गौतम बुद्ध का। तो गौतम बुद्ध का भव्य स्वागत कौन किया? बिंबिसार। और कहां पर किया? राजगिरी में। और भव्य भव्य स्वागत करते हुए बिंबिसार ने, बिंबिसार ने राजगिरी में इनको एक विहार उपहार में दिया। विहार वो स्थल होता है जहां पर बौद्ध भिक्षु और भिक्षुणियां निवास करते हैं, बौद्ध भिक्षु और भिक्षुणियां आराम करते हैं। आईएएस 2013, आईएएस 2015, ये दो बार पूछा हुआ क्वेश्चन है। विहार और चैत्य के बीच में क्या अंतर होता है? तो आप ये ध्यान दोगे, विहार वो होता है जहां पर बौद्ध अनुयायी जो है वो क्या करते हैं? निवास करते हैं। तो बौद्ध अनुयायियों का निवास स्थल क्या होता है? विहार। तो गौतम बुद्ध को पहला विहार कहां मिला? राजगिरी में। और राजगिरी में उस विहार का नाम क्या है? बेलुवन। नाम क्या है? बेलुवन। तो बेलुवन नामक विहार उपहार में किसने दिया? बिंबिसार ने। किसने दिया है? बिंबिसार ने। क्लियर है? तो अब इनको विहार भी मिल गया, अब इनको ठहरने का एक जगह मिल गया किनको? गौतम बुद्ध को। और ये विहार कौन दिया?
बिंबिसार ने दिया। कौन दिया? बिंबिसार ने। अब यही जो गौतम बुद्ध है, अब ये राजगिरी से आगे बढ़ जाएँगे। अब ये राजगिरी से आगे बढ़कर ये सीधा कहाँ जाएँगे? ऑब्वियसली अनुमीय नगर। कहाँ पर? अनुमीय नगर। ये पहुँच गए कहाँ पर? अनुमीय नगर। अब ये अनुमीय नगर कहाँ है ये देख लो, जो आपका अनुमीय नगर है। मान लो ये आपका पटना है, ये ये, ये क्या है? बिहार है, ठीक है। बिहार से ये जो जुड़ा हुआ जगह है ये क्या है? उत्तर प्रदेश है। ये क्या है? उत्तर प्रदेश, ठीक है। अब ये ध्यान देना यहाँ पर, ठीक, यहाँ पर एक नदी बह रही है जिसका नाम क्या है? सरयू नदी। और ये सरयू नदी किससे मिल रही है? किससे मिल रही है? गंगा से। सरयू नदी के, सरयू नदी के उत्तर में ये अयोध्या है। क्या है? अयोध्या। क्या है आपका? अयोध्या। अयोध्या को श्रावस्ती बोलते हैं। क्या बोलते हैं? श्रावस्ती। अयोध्या की क्या बोलते हैं? श्रावस्ती। उत्तर कौशल, वो क्या है? उत्तर कौशल। उसी श्रावस्ती के पास, उसी श्रावस्ती के पास ठीक यहाँ पर एक जगह है जिसका नाम क्या है? अनुमीय नगर। तो अनुमीय नगर किसके पास है? श्रावस्ती के पास। किसके पास है? श्रावस्ती के पास। तो उस समय जो अनुमीय नगर है वो श्रावस्ती के ही अंदर आता था, वो कौशल प्रदेश में ही आता था। तो श्रावस्ती के अंदर में क्या है? अनुमीय नगर है। क्या है आपका? अनुमीय नगर। अब ये ध्यान देना, इसी अनुमीय नगर में इन्होंने अपना क्या किया था? वस्त्र त्याग किया था और सन्यासी वस्त्र धारण किया था। नदी कौन सी थी? अनोबा नदी। क्या नदी थी? अनोबा नदी। तो होगा ये, अभी कहां पहुंच गए हैं? अनुमीय नगर। अनुमीय नगर मतलब मतलब कहां पर पहुंच गए हैं ये? कहां पहुंच गए हैं ये? श्रावस्ती। ये पहुंचे श्रावस्ती। इसी अनुमीय नगर में, इसी अनुमीय नगर में एक राजकुमार रहता था जिसका नाम था जैत कुमार। नाम क्या था? जैत कुमार। इसी जैत कुमार से एक ब्राह्मण ने भारी पैसा व्यय करके एक विहार लिया था, एक वन को खरीदा था, एक पूरे वन को खरीदा था और उस वन का नाम था जैतवन। नाम क्या था? जैतवन। तो यहां पर जैत कुमार से एक ब्राह्मण ने जैतवन खरीदा था और उसी जैतवन को उपहार स्वरूप, उसी जैतवन को उपहार स्वरूप उस ब्राह्मण ने किसको दे दिया? गौतम बुद्ध को। किसको दे दिया? गौतम बुद्ध को। उस ब्राह्मण का नाम मैं भूल रहा हूं, क्या कुछ पिंडक नाम था, ठीक है, कल बता दूंगा, ठीक है। तो यहां पर एक ब्राह्मण मिलेगा। अब वो ब्राह्मण जैतवन उपहार में देगा किसको? गौतम बुद्ध को। तो गौतम बुद्ध को दूसरा, दूसरा विहार कौन से मिला है? जैतवन। पहला, पहला बेलुवन, दूसरा जैतवन। और जैतवन कहां पर है? अनुमीय नगर। और अनुमीय नगर कहां पर है? श्रावस्ती। कहां पर है? श्रावस्ती। क्लियर है ये? तो अनुमीय नगर कहां पर है? श्रावस्ती में। ऐसे श्रावस्ती में इनको कौन सा विहार मिला है? जैतवन। और जैतवन में कौन से राजा शासन करते थे? जैत राजकुमार। कौन? जैत राजकुमार। ठीक है, अनाथ, अनाथ पिंडक। उस ब्राह्मण का नाम था अनाथ पिंडक, याद आ गया। नाम क्या था? अनाथ पिंडक। नाम क्या था? अनाथ पिंडक। तो अनाथ पिंडक एक ब्राह्मण थे। यही अनाथ पिंडक जो है, यही अनाथ पिंडक जो है, ये जैत राजकुमार से भारी पैसा देकर जैतवन खरीदेंगे और जैतवन उपहार में दे देंगे किनको? गौतम बुद्ध को। तो अनाथ पिंडक यहां पर क्या बन जाएंगे? शिष्य बन जाएंगे किनका? गौतम बुद्ध का। किसका? गौतम बुद्ध का। अब ध्यान देना, इसी जैतवन में, इसी जैतवन में गौतम बुद्ध के चचेरे भाई, गौतम बुद्ध के चचेरे भाई, गौतम बुद्ध का जो चचेरा भाई था उसका नाम था देवदत्त। नाम क्या था? देवदत्त। इसी देवदत्त का एक भाई था जिसका नाम था आनंद। क्या नाम था? आनंद। तो होगा ये कि गौतम बुद्ध का एक चचेरा भाई नाम क्या था? देवदत्त। उसी देवदत्त का एक भाई कौन था? आनंद। तो ये जो आनंद है, ये आनंद गौतम बुद्ध के शिष्य बन जाएंगे कहां पर? जैतवन में। तो जैतवन में, जैतवन।